नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका मेरे यूटूब चैनल आरोग अरुग अरुविद हमें मैं डॉक्टर महावीर अमडिक आईच की सरा राजस्तान अरुविद नुस्टि जो आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे राजस्तान अरुविद मेडिकल ऑफिशत की जो वेकिंसी आईए 639 पोस्ट के लिए उसके लिए फरम अपलेक कैसे करना है तो उसके लिए आपको कुछ रूल्स और इंस्ट्रक्शन्स दे गए हैं आपको गूगल क्रोम पर जाना है dswra.info वेबसाइट को उपन करना है उसके बाद में इस प्रकार का पेज उपन होगा इस पेज पे लिखा हुआ है rules and instructions के लिए अनुबव प्रमाण पत्र को upload नहीं किया जाना है जो candidates NHM, NRHM के अंदर पहले से लगे वे थे उनके लिए है यह अनुबव प्रमाण पत्र यानि की जो उनका अनुबव का प्रमाण पत्र है उसको upload नहीं करना है उसको document verification के time पर ही उसको वेरिफाई किया जाएगा इसलिए उसको अप्रोड करने की ज़ूरत नहीं है और कंडिडेट्स एक माई दोजार तेईस से एक अत्तिस माई दोजार तेईस तक रिजिस्टेशन यहनि की आफ्लिकेशन फिल अप्रोड करने के लिए टायम दिया गया है इसके अंदर आप अप्रै कर सकते हैं और एक जून दोजार तेईस से दस जून 2023 एनि की 10 दिन का समय आपको करेक्शन के लिए दिया गया है अगर 1 मही 2023 से 31 मही 2023 तक कोर्म के अंदर कोई भी तूटी या गलती रह जाती है बाइचांस तो आपको 1 जून 2023 से 10 जून 2023 तक इसमें सुदार करने के लिए ये समय दिया गया है 10 दिन का इन कारिय दियुसों में कारियाले में कारियाले समय में विश्य विद्धाले में व्यक्ति से उपस्तित हो करके शुदार करवा सकते हैं इसके लिए आपको तीन सो रुपे का डिमांड डाक्ट बनवाना होगा और साथ में आउसेक दस्तावेज यम तूटी शुदार के प्रमाण का मूल दस्तावेज देना पड़ेगा उसकी एक सो प्रमाणित प्रती साथ में लाना सुनिश्चित करें पुखत अधे के बाद आप कोई भी सुदार नहीं करवा सकते हैं इस लिए या तो कोई भी गलती नहीं करें अगर बाईचांस q20 रह जाती है तो इन दस दिनो के अंधर अंदर आप अपनी गलती सुदार सकते हो अब हें registration कैसे का registration के लिए for registration click here registration के लिए यहाँ पर click करना होगा आपको click करने के बाद में आपके सामने कुलेगा interviews तो उसके अंदर आपको नाम, father's name, mobile number, आदारगार्ड number, mail id डाल करके आपको password create करना है उसके बाद में आपके पास में इस प्रकार से login करना पड़ेगा, login के लिए आपके mail id और password जो भी आपने लगाए हैं साथ में ये capture code डाल करके login करना होगा, login करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का interface को लेगा, इसमें आपका full name, father's name, mail id जो आपने डाली है, आदार नंबर, 12 digit का होता है, enter mobile number, date of birth, domicile, gender, category और sub category उसके बाद में आपका address, address के बाद में आपके education, qualifications और professional qualifications, BMS, internship registration information, आपका registration number क्या है, registration की date क्या है और कब तक आपका registration valid है, उसके बाद में आपको save करना है, इस प्रकार आपको यह से save करना होगा, सारे details बरने के बाद में, और फिज, इसके जो application फिज है, बूपे करनी होगी, इस प्रकार आपका यह पौर्म फिल हो जाएगा, अगर इसमें आपको कोई doubt हो, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, यूटूब में, कमेंट के माद्यम से, और आईरवेस से समद्धी सुचनाओं के लिए मेरे यूटूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,